So hello everyone, this is Sunil Jangra. तो आज की जो वीडियो रहने वाली है वो बैटल बैच की नाइन्थ क्लास रहेगी एंड बैटल बैच में हम करेंगे करंट इलेक्ट्रिसिटी के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम करने वाले हैं। इससे पहले आ, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि करंट इलेक्ट्रिसिटी हमने शॉर्ट वीडियो के थ्रू रिवाइज़ कर लिया। अगर आपने नहीं देखा रिवाइज़ कर लो पहले, फिर उसके बाद क्वेश्चन लगाना और मस्त क्वेश्चन हो जाएंगे आपके, ठीक है। मतलब आराम से बढ़िया, कोई भी आपका डाउट नहीं रहने वाला। एंड साथ में टेलीग्राम चैनल है Sunil Jangra सर के नाम से, तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। एंड इस टेलीग्राम चैनल में आपकी बहुत हेल्प होती है, नोट्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। जो ये लेक्चर है इसकी जो पीडीएफ होगी ये भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है। एंड तो बस ये बोलूँगा कि ज्वाइन कर लेना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर सब्सक्राइब नहीं किया, एंड शेयर कर देना। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन से आज स्टार्ट करते हैं। एंड फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके पास। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, आपको बोल रहा है the ratio of current density and the electric field is called. देखो सिंपल सी बात है कि ये आपको एक वन वन मार्क के क्वेश्चन दे रहा है स्टार्टिंग में, ठीक है। कि देखो ये क्वेश्चन आया था दो हज़ार बीस के अंदर, ये क्वेश्चन आया था दो हज़ार बीस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिंपल आपसे क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जो रेशियो होता है किसका, करंट डेंसिटी का, किसका रेशियो, करंट डेंसिटी का रेशियो, करंट डेंसिटी का रेशियो एंड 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 किसका रेशियो भाई, किसके साथ, इलेक्ट्रिक फील्ड का। तो वो क्या होता है, ratio of current density and electric field. तो ये होता है किसके इक्वल, कंडक्टिविटी के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है, कंडक्टिविटी के इक्वल। हमने पढ़ा था J vector is equal to sigma E vector. तो सिग्मा यहाँ से निकालेंगे तो क्या होगा, J vector upon E vector. मतलब ऊपर आपके पास क्या है, ये करंट डेंसिटी है, नीचे आपके पास क्या है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो यहाँ से आप बोल सकते हैं कि आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। तो आंसर is conductivity. समझ में आ गया। चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। A copper wire of non-uniform area of cross section is connected to a DC battery. The physical quantity which remains constant along the wire is, the physical quantity which remain constant along the wire is, कौन सी क्वांटिटी जो है सेम रहने वाली है, मतलब कांस्टेंट रहने वाली। तो सिंपल सी बात है कि इन्होंने क्या बोला, डीसी बैटरी बोला है, ठीक है। तो सिंपल सा है कि कौन सा रहेगा आपका, रहेगा करंट। फिजिकल क्वांटिटी कौन सी, करंट। समझ में आ गया, ठीक है। तो सिंपल सा आंसर होगा इसका क्या भैया, करंट होने वाला है। तो यहाँ पर आप करंट लिख सकते थे। एंड ये क्वेश्चन आया था दो हज़ार बीस के अंदर, जो मतलब रिसेंट जो आपका फिजिक्स का बोर्ड एग्जाम हुआ था उसके अंदर ये आया था। कॉपर वायर दे रखी है, non uniform area cross section है, कनेक्ट करते हैं किसी एक डीसी बैटरी से, तो कॉमन सी बात है कि जो फिजिकल क्वांटिटी कांस्टेंट रहेगी वो कौन होगा, करंट होगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर।
क्वेश्चन नंबर थर्ड पर चलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड पर देखिए ये रहा, define the term mobility of charge carrier in a current carrying conductor. चलो कर लेते हैं। देखो भाई, मोबिलिटी को म्यू से शो करते हैं, कैसे लिखते थे इसको, वी डी बाई ई से लिखते थे, वी डी बाई ई से लिखते थे, मतलब ये इस तरह से होता था, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, ratio of drift velocity to the electric field है, ratio of drift velocity to the electric field है। तो आप इसको ऐसे बोल सकते हो। तो डेफिनेशन तो हो गई, डिफाइन आपने कर दिया, ठीक है। चलेगा आगे देखो इन्होंने क्या बोला है, obtain the relation for mobility in terms of relaxation time, obtain the relation for mobility in terms of relaxation time, ये आपसे बोल रहे हैं। चलिए कर देते हैं इस क्वेश्चन को भी, 2020 में ये क्वेश्चन आया था। एंड, uh, मतलब जब हम रिवाइज कर रहे हैं तो सिर्फ लास्ट प्रीवियस फाइव को कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज यहाँ पर करवाए जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर। तो ये 2020 में क्वेश्चन आया था, क्या बोला गया, obtain the relation for mobility, mobility in terms of relaxation time, मतलब इधर आपका रिलैक्सेशन टाइम आना चाहिए, ये आपको ये बोलना चाह रहा है। तो कर लेते हैं। हमें पता है कि मोबिलिटी क्या होता है, वी डी बाई ई होगा, एंड वी डी जो होता है वो क्या होता है, small E capital E tau by M होगा। तो mu is equal to V D, V D is E capital E tau by M, and यहाँ पे पहले से ई पड़ा हुआ है तो ई से ई कैंसिल हो गया, तो म्यू मतलब मोबिलिटी आ गया आपके पास ई टाउ बाय एम। तो यहाँ पर बन गया आपके पास क्या, यहाँ पर बन गया आपके पास एक रिलेशन जिसके अंदर एक साइड आपके पास मोबिलिटी है, क्या है मोबिलिटी, एंड एक साइड आपके पास क्या है, रिलैक्सेशन टाइम है, क्या है रिलैक्सेशन टाइम। क्लियर है बच्चा पार्टी, रिलैक्सेशन टाइम है ये, क्लियर। चलिए तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ, इस क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपको क्या बोला गया है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे बोला गया है estimate the average drift speed of conduction electron, मतलब ड्रिफ्ट स्पीड आपसे निकालने को ये बोल रहा है, ठीक है। In a copper wire of cross sectional area this, मतलब एरिया आपको दिया हुआ तो लिख लेते हैं एरिया कितना दिया हुआ, one point zero into ten raise to power minus seven metre square दिया हुआ, माइनस सेवन मीटर स्क्वेयर दिया हुआ। Carrying a current means I आपको दिया हुआ कितना, वन पॉइंट फाइव एम्पियर, क्या दिया हुआ, वन पॉइंट फाइव एम्पियर दिया हुआ। Assume the density of conduction electrons to be this, मतलब एन आपको दिया हुआ कितना, nine into ten raise to power twenty eight metre inverse cube, metre inverse cube दिया हुआ, ठीक है। तो यहाँ से आपको वो क्या बोल रहा है, ड्रिफ्ट निकालने के लिए बोल रहा है। तो हमें एक फॉर्मूला पता है, I is equal to A N E V D, पता है I is equal to A N E V D हमें पता है, ठीक है। चलिए तो अब कुछ भी नहीं करना, अब सिंपल सा एक खेल करना आपको, एंड वो खेल क्या है देखिएगा ध्यान से।
अब यहाँ से आपको वी डी निकालना है, तो वी डी करेंगे I upon A N E. तो आई की वैल्यू कितनी है, 1.5 एम्पियर है। नीचे आपके पास क्या है, A, area is 1.0 into ten raise to power minus seven, ठीक है। फिर एन है, एन दे रखा है nine into ten raise to power twenty eight, and साथ में दे रखा है आपके पास E, E is 1.6 into ten raise to power minus nineteen. तो अप्रोक्स, अप्रोक्स आपके पास जो आंसर आएगा वो 1 मिली मीटर आएगा। कितना आएगा, अ, 1 मिली मीटर पर सेकंड आएगा, ठीक है, 1 मिली मीटर पर सेकंड, क्योंकि हम निकाल रहे हैं यहाँ पे क्या, स्पीड निकाल रहे हैं। अप्रोक्स मैंने आंसर यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो आप कैलकुलेट करिएगा। तरीका क्या है, कैसे करना वो बता दिया गया है कि वी डी निकालने के लिए हमें क्या करना था, I upon A N E करना पड़ेगा, क्योंकि हमें फॉर्मूला ये रहा, ये पता है, ठीक है। हम ये फॉर्मूला क्यों नहीं यूज़ कर रहे, V D is equal to E E tau by M, क्योंकि हमें रिलैक्सेशन टाइम नहीं दिया हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं दिया हुआ, तो इसलिए हम ये चीज़ यहाँ पर नहीं यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो आंसर आपका आ जाएगा अप्रोक्स, अप्रोक्स आ जाएगा आपका 1 मिली, मतलब 1 into ten raise to power minus three, metre per second, metre per second आपके पास आंसर आएगा, क्योंकि ये क्या है आपके पास ड्रिफ्ट स्पीड है। क्या है ये, ड्रिफ्ट स्पीड है। क्लियर, चलिएगा समझ में आ गया होगा I think. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है देखिएगा। Question number fifth, two wire of equal length, one of copper and, uh, other of manganese have the same resistance, which is thicker. मतलब यहाँ पर ये बोला गया है दो वायर आपके पास, दोनों की लेंथ इक्वल है, which is thicker, the other of manganese have the same resistance and resistance भी सेम है, मतलब सॉरी एक तो क्या है लेंथ सेम है, लेंथ सेम है एंड एक आपका रेजिस्टेंस सेम है, ठीक है। चलो अब हम क्या करते हैं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलते हैं। According to question, according to question तो क्या होगा, एक चीज़ देखिए, हमें पता है कि जो रेजिस्टेंस होता है वो रो एल बाय ए होता है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस इन्होंने इक्वल बोला है, तो R copper resistance is equal to R किसका रेजिस्टेंस है, मैग्नीन का, किसका, मैग्नीन का। तो हम एम एन या एम जी लिख देते हैं, ठीक है, एम एन लिख देते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं है, एम एन, ठीक है, मैग्नीन हो गया। अब इसके बाद देखो आर को कैसे लिख सकते हैं, रो एल बाय ए से लिख सकते हैं। इस आर को कैसे लिख सकते हैं, रो एल बाय ए से लिख सकते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पे रो किसकी लिखेंगे, कॉपर की, यहाँ पे किसकी लिखेंगे, एम एन की। लेंथ दोनों की सेम है, लेंथ दोनों की सेम है, तो एरिया तो नहीं पता ना सेम है कि नहीं, चलो कोई बात नहीं, तो एरिया कॉपर लिख दिया, एम लिख दिया, मतलब यहाँ से लेंथ और लेंथ तो कैंसिल हो गए, तो हमारे पास बना rho copper upon A copper is equal to rho M N upon क्या हो गया, A, A M, A M N, ठीक है, यहाँ पर हुआ। तो हम रजिस्टिविटी को एक साइड कर लेते हैं। रजिस्टिविटी को हमने एक साइड किया तो बना rho copper upon rho M N manganin is equal to क्या हो गया, इज इक्वल टू किसके इक्वल हो जाएगा, ये इधर चला गया, ठीक है, तो क्या हो गया यहाँ पे A copper upon A M N, ठीक है। मतलब यहाँ से हमें पता लग गया कि जो रजिस्टिविटी है वो डायरेक्टली है एरिया के, रजिस्टिविटी वो डायरेक्टली है किसके, एरिया के। तो कॉमन सी बात है कि जो रजिस्टिविटी होती है मैग्नीन की, जो रजिस्टिविटी होती है हमारी वो किसकी, मैग्नीन की, वो क्या होती है, ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू कॉपर। तो इसका मतलब जो एरिया होगा वो किसका ज़्यादा होगा, मैग्नीन का ज़्यादा होगा, किसका ज़्यादा होगा, मैग्नीन का, एज़ कंपेयर टू किससे, कॉपर से, एज़ कंपेयर टू कॉपर से। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करना था एंड ये हो गया आपका आंसर। क्लियर है, I think, I think समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन करना था। 2012 के अंदर ये क्वेश्चन आया था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप है, तो that's why मैंने ये जो है कंसीडर किया है इस क्वेश्चन को। आगे की तरफ चलते हैं, इस क्वेश्चन में, अ, इस क्वेश्चन में आगे सिक्स्थ क्वेश्चन पर चलते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन ये रहा आपके पास, क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें आपको एक आईवी ग्राफ दिया हुआ है, यहाँ पर करंट जा रहा है, यहाँ पे आपके पास वी जा रहा है, एंड यहाँ पे आपको दो मेटल्स दी हुई हैं, दो डिफरेंट, अ, मेटल्स दी हुई हैं, मतलब एक टी वन है, एक टी टू है, ठीक है। For a metallic wire, sorry, uh, sorry sorry, यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, एक मेटेलिक वायर दी हुई है एंड उसके लिए दो different temperature T one and T two show कर रहे हैं, which of two temperature is lower and why. इनमें से आपको बताना है कि कौन सा टेम्परेचर कम है एंड वो क्यों है। देखिएगा, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक चीज़ पता है कि मेटेलिक या मेटल के केस में, मेटल के केस में क्या होता है कि जैसे ही टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाता है। अगर हमें पता लग जाए रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है या जिसका ज़्यादा है तो कॉमन सी बात है उसका टेम्परेचर ज़्यादा है, ठीक है। चलो तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर लेते हैं। हमें पता है कि अगर रेजिस्टेंस हमें निकालना है, मान लीजिए, अ, रुकिए, अगर आपको निकालना है रेजिस्टेंस तो आप रेजिस्टेंस कैसे निकाल लेंगे इस ग्राफ से, तो वो होगा one upon slope of I V graph, slope of I V graph. ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि हमें पता है कि रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस is क्या होगा, we by आई होगा। बट यहाँ पे तो आई बाई we की फॉर्म हम लिख रहे हैं ना, स्लोप तो आई बाई we बनता है ना, तो आई बाई we, we चला जाएगा ऊपर, तो that's why one upon slope लिखा हुआ है। मतलब रेजिस्टेंस इन्वर्सली है किसके, स्लोप के। तो किसका स्लोप यहाँ पर ज़्यादा लग रहा है, किसका स्लोप यहाँ पर ज़्यादा लग रहा है, यहाँ पर स्लोप किसका ज़्यादा है, यहाँ पे स्लोप है कि भाई टी वन का ज़्यादा। अगर टी वन स्लोप ज़्यादा है, टी वन का स्लोप ज़्यादा है, तो इसका मतलब उसका रेजिस्टेंस जो है वो कम है, किससे, are to से, समझ रहे हो ना, क्योंकि स्लोप अगर ज़्यादा हुआ तो रेजिस्टेंस कम हो गया, एंड स्लोप कम हुआ तो रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया, तो मतलब आर वन जो है वो ज़्यादा है किससे, are to से। यही, अ, यही समझ में आया।
सॉरी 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 सॉरी, ये कम कम लिखना है हमें यहाँ पे, यहाँ पे हमें कम लिखना है। देखिए स्लोप हुआ ज़्यादा, स्लोप हुआ ज़्यादा तो इसका मतलब आर वन हो जाएगा आपका कम, किससे हो जाएगा कम, are to से, क्योंकि दूसरा तो हमें यही दे रखा ना। अब सिंपल सी चीज़ यहाँ से समझ में आती है कि जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो उसका टेम्परेचर ज़्यादा है, तो that's why हम क्या लिख सकते हैं कि टी वन जो है वो लेस है किससे, टी टू से। तो आपको यहाँ पर जो है रीज़न भी दे दिया आपने, ठीक है। <coughs> चलिए बताइए जल्दी से फटाफट। चलिए तो टी वन लेस देन आ गया आपका टी टू से, एंड क्यों आया वो हमने समझा दिया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में आपसे क्या बोला गया है, ध्यान दीजिए। A battery of E M F E and internal resistance R when connected across an external resistance of 12 ohm produce a current of 0.5. When connected across a resistance of 25 ohm it produce a current of this. मतलब ये क्या बोल रहा है कि आपके पास जब आप जो बैटरी है, जब आप मतलब जो सेल है उसको जब एक इंटरनल रेजिस्टेंस आ रहा है उसका एंड उसको एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर के साथ आप कनेक्ट करते हो तो उसकी अलग अलग सिचुएशन दी गई हैं एंड अलग अलग सिचुएशन वो कौन सी हैं। जैसे कि जब रेजिस्टेंस आर वन हम कनेक्ट करते हैं कितना ट्वेल्व ओम, तो आपका करंट कितना मिलता है हमें, हमें मिलता है पॉइंट फाइव एम्पियर। कितना करंट मिलता है, पॉइंट फाइव एम्पियर। जब रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं ट्वेंटी फाइव ओम तो हमें करंट कितना मिलता है पॉइंट टू फाइव एम्पियर। कितना, पॉइंट टू फाइव एम्पियर। तो यहाँ पर आपको ये बोल रहा है determine the E M F, E M F आपको निकालना। तो हमें एक सिंपल सा तरीका पता है, सेल में जो ई एम एफ या करंट हम लिखते थे वो कैसे लिखते थे, I is equal to E by R plus R, ऐसे लिखते थे। यहाँ से क्या पता लगा कि ई इज इक्वल टू क्या हुआ, I R plus small R आ जाएगा, I R plus I small R, ठीक है। हमें निकालना है क्या, क्या चीज़ निकालनी है, हमें निकालना है ई एम एफ, बट उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से इस तरह से लिखेंगे ई माइनस आई आर, नीचे आ गया आई एंड यहाँ पे आ गया आर, ठीक है। ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी समझ में आएगा। देखिए E by I minus R is equal to हो गया स्मॉल are. मतलब अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इन्होंने क्या बोला है, एक बैटरी है जिसका ई एम एफ ई है एंड इंटरनल रेजिस्टेंस है आर। मतलब रेजिस्टेंस तो हम सेम ही ले रहे हैं ना, रेजिस्टेंस हम सेम ले रहे हैं, ई एम एफ सेम ले रहे हैं, हम सिर्फ चेंज किसको कर रहे हैं, हम सिर्फ रेजिस्टेंस को चेंज कर रहे हैं। हम किसको चेंज कर रहे हैं, सिर्फ रेजिस्टेंस को चेंज कर रहे हैं। तो that's why हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम इस कंडीशन को ऐसे लिख सकते हैं कि आर जो होगा वो E by I one minus R one के इक्वल होगा एंड are फिर से दूसरा E by I two minus R two के इक्वल होगा, ऐसे लिख सकते हैं। तो चलो लिख लेते हैं। ई हमें पता ही नहीं, निकालना है। I one कितना है, I one is point five ampere minus R one, R one is twelve ohm, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास आर की वैल्यू आ जाएगी, ये रहा आर।
अब E upon I two, I two is point two five minus कितना रेजिस्टेंस है अब ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ देखो ये आर और ये आर, मतलब दोनों इक्वेशन की एक साइड क्या है वो सेम है, तो हम यहाँ पर इन इक्वेशन को क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे। क्या कर देंगे, कंपेयर कर देंगे। तो E point five minus twelve is equal to हो गया E upon point two five minus twenty five, ठीक है, माइनस ट्वेंटी फाइव। तो एक साइड इधर कर दो, एक साइड उधर कर दो, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, E upon point five minus E upon point two five is equal to कितना हो जाएगा आपके पास। अ, इसको या तो ऐसे करो, पहले इसको ऐसे ले लो, एक को प्लस कर लो ऐसे, हम कर देते हैं कि इसको यहाँ पर ले जाते हैं, इसको यहाँ पर ले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बन जाएगा आपके पास twenty five minus twelve is equal to E point two five minus E upon point five. Clear है, इस तरह से हम कर सकते हैं इसको। तो यहाँ से आपको फाइंड आउट करना है ई की वैल्यू, ठीक है। यहाँ से आपको ई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एलसीएम लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना एंड ई की वैल्यू आपके पास आ जाएगी सिंपल से वे में, ठीक है। तो आंसर मैं आपको बता देता हूँ एंड आंसर जो है वो होगा इसका क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का सिक्स पॉइंट फाइव होगा। कितना होगा, सिक्स पॉइंट फाइव होगा, सिक्स पॉइंट फाइव होगा, सॉरी एक मिनट रुकिएगा। देखिए सिक्स पॉइंट फाइव होने वाला ई एम एफ, तो वोल्ट में लिखेंगे आफ्टर सॉल्यूशन, आफ्टर सॉल्यूशन, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर ये चीज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, आपके पास ई आ चुका है, क्या आ चुका है, ई आ चुका है, आपके पास इक्वेशन है, ये इक्वेशन रही देखो E upon point five minus twelve, E upon point two five minus twenty five. तो यहाँ पर ये किसके इक्वल है, ये आर के इक्वल है। तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, ये ई की वैल्यू पुट करके एंड आप आर की वैल्यू निकाल लीजिएगा। आप पुट करिए इसमें, आप पुट करिए चाहे इसमें, आपकी मर्जी है। तो आर की वैल्यू निकालिए एंड कमेंट जरूर करना, इसको कमेंट जरूर करिएगा, जरूर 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 कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेवन्थ। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ पर। ये रहा क्वेश्चन नंबर एट जो कि दो हज़ार तेरह के अंदर ये क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन में बोला क्या गया, two identical cell each of E M F E having negligible internal resistance are connected in parallel with each other across an external resistance R. What is the current through the resistance? What is the current through the resistance वो आपसे पूछ रहा है, मतलब जो रेजिस्टेंस है उसके, उसमें से कितना करंट जा रहा है ये आपसे पूछ रहा है। तो सिंपल सा इसका आप, अ, आंसर दे सकते हैं कि देखो इन्होंने सिंपल बोला है कि क्या आपके पास दो सेल हैं, ये रहा एक सेल, दूसरा सेल ये रहा, ये दोनों कैसे लग-, कनेक्ट हैं, पैरेलल में कनेक्ट हैं, ठीक है। इनका इंटरनल रेजिस्टेंस जो है वो जीरो है, क्यों, नेग्लिजिबल इसने बोल दिया, ये रहा। Are connected in parallel with, कैसे, किसके साथ, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर के साथ।
इस तरह से, मतलब ये ई है, ये ई है। अब ये आपको बोल रहा है कि what is the current, what is the current. तो करंट क्या हो सकता है, ध्यान दो भाई, व्हाट इज द करंट। तो करंट क्या हो सकता है, अब करंट निकालने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, I is equal to total E M F, इस तरह से लिख सकते हैं हम, total E M F upon total resistance, यही होगा टोटल रेजिस्टेंस, ठीक है। अब नेग्लिजिबल, अ, कर दिया गया है इनका इंटरनल रेजिस्टेंस, तो दैट्स वाई यहाँ पे हम आर तो यूज़ करेंगे ही नहीं। तो यहाँ पे देखो पूरा जो है सर्किट वो पैरेलल है, ये पैरेलल में है तो ई एम एफ कितना होगा, एक ब्रांच का ई दूसरी का ई, तो टोटल भी कितना होने वाला है, ई होने वाला, ठीक है। तो दैट्स वाई यहाँ पे हम टोटल ई एम एफ को क्या लिख देंगे, ई लिख देंगे। टोटल रेजिस्टेंस क्या है, नेग्लिजिबल कर दिया गया है किसको, इंटरनल को, तो सिर्फ बच कौन रहा है यहाँ पे, आर बच रहा है, तो टोटल रेजिस्टेंस हुआ आर। तो सिंपल लिख सकते थे आप I is equal to E by R, I is equal to E by R जो है क्या है ये आपका, ये आ गया what is the current through the this resistance, what is the current through this resistance, clear. तो क्वेश्चन आया था आपका 2013 के अंदर, एंड ये क्वेश्चन था हमारा आठवां क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था question number eight, question number eight. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। देखिएगा कितना बढ़िया क्वेश्चन है, नाइन्थ क्वेश्चन। बच्चे कई बार इस तरह की चीज़ें छोड़ जाते हैं, एंड ये 2020 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। क्या पूछा गया, Kirchhoff first rule at junction in an electrical network deals with conservation of dash. किसके साथ डील करता है ये, energy, charge, momentum and both energy and charge. Kirchhoff first law क्या कहता है कि यहाँ से करंट आया तो यहाँ करंट चला गया, यहाँ हो गया, इस तरह से कुछ भी डिवीजन कितनी भी हो सकती है। मतलब फर्स्ट करंट, फर्स्ट क्या कहता है, sum of incoming, sum of incoming current, sum of incoming current is equal to sum of outgoing current, sum of outgoing current. Clear है? इस तरह से आप समझ सकते हो इस चीज़ को कि ये यहाँ पर क्या बोलना चाह रहा है आपको। अब यहाँ पर एक चीज़ समझने की है हमारे पास कि यहाँ पर देखो क्या बोल रहे हैं कि जितना करंट आ रहा है उतना जा रहा है। चलो, तो करंट किसकी वजह से, चार्ज की वजह से। तो चार्ज जितना जा रहा है मतलब incoming charge is equal to outgoing charge, यही बनाना। तो यहाँ पर क्या बोल सकते हो आप, यहाँ पर ये बोल सकते हो deals with the conservation of charge. क्या होता है, चार्ज। तो आंसर होगा आपका चार्ज। क्या होगा, चार्ज होगा आंसर। क्लियर, समझ में आ गया, आई थिंक क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपको एक सर्किट दिया गया है, इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करता हूँ, एक इक्वेशन बना देता हूँ।
एंड फिर आपको कमेंट करना है कि किस तरह से आप सोल्यूशन करोगे। मतलब कई बच्चे देखो कलाकार पैदा होते हैं धरती पर, वो क्या बोलते हैं कि सर आपने इक्वेशन बना दी है, इक्वेशन को अब जब x plus y is equal to this, x square plus y this, कुछ भी मतलब इक्वेशन बना के रख दी है, उसके बावजूद पता क्या बोलेंगे कि सर आप इसको सोल्व तो कर दो। मतलब क्या भाई ट्वेल्थ क्लास में आ गए हो, सब चीज़ ट्यूशन मेथड नहीं आता है, एंड अब जब हम बिल्कुल रिवीजन कर रहे हैं तो अब तो बिल्कुल ही नहीं इतना टाइम वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। तो समझो इस बात को। अभी मैं आपको लोगों के लिए सिर्फ यहाँ पे इक्वेशन बना के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कर लो, लूप बना लो या मतलब नेमिंग कर लो सबसे पहले। तो नेमिंग आप कैसे करोगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा ए, ये हुआ बी, ये हुआ सी, ये हुआ डी, यहाँ पे हुआ ई और ये हुआ एफ। क्लियर है? तो यहाँ पे क्या होगा, करंट की डायरेक्शन ऑलरेडी दे रखी है। यहाँ पे करंट है I three, यहाँ पे करंट है I one, यहाँ पे करंट है आई टू। बस हमें क्या करना है, हाई लो को बताना है। किसको बताना है, हाई लो को हमें बताना है। देखिएगा तो हाई लो हम कैसे बता सकते हैं, करंट जहाँ से एंटर कर रहा है रेजिस्टेंस के अंदर, यहाँ से एंटर कर रहा है तो ये हाई है, ये लो है। बैटरी में जहाँ से नेगेटिव होता है वो लो, एंड जहाँ से बैटरी का पॉजिटिव होता है वो हाई, ठीक है। तो यहाँ पर भी हाई एंड ये लो हो गया आपके पास। क्लियर हुआ, इतनी चीज़ समझ में आ गई, ठीक है, ओके। चलिए अब इसमें लूप लगाते हैं। मान लीजिए मैं लूप ले रहा हूँ A B F E A, ये एक लूप लिया हमने, ठीक है, A B F E A. तो जब मैं ए से बी की तरफ जा रहा हूँ तो ध्यान दो कि मैं कहाँ से कहाँ जा रहा हूँ। मैं, मैं जा रहा हूँ रेजिस्टेंस के हाई से लो पर, तो मैं इसको नेगेटिव लिखूंगा, थर्टी लिखूंगा। कितना करंट यहाँ से जा रहा है इस ब्रांच में से, I one current जा रहा है। कितना करंट जा रहा है, I one current जा रहा है। अब मैं बी से एफ पर गया तो मुझे रास्ते में कोई नहीं मिला। फिर मैं एफ से ई पर जा रहा हूँ तो मुझे रास्ते में पहले सेल मिलता है, एंड उसके मैं एल से हाई पर जाता हूँ, लो से हाई पर जाता हूँ तो मैं इसको पॉजिटिव ट्वेंटी लिखूँगा। फिर मैं रजिस्टर में एंटर करता हूँ तो एंटर करता हूँ तो हाई एंड ये हो गया लो। तो एंटर करके बाहर निकल रहे हैं तो लो पर जा रहे हैं, तो इसका मतलब माइनस ट्वेंटी ओहम, एंड साथ में इस ब्रांच के अंदर करंट कौन सा है, इस ब्रांच के अंदर करंट कौन सा है, I three current है। कितना करंट है, I three current है। अब एक बात देख लो, यहाँ पे जो I three है, ये I three यहाँ और यहाँ डिवाइड हो रहा है, तो इसका मतलब I three की वैल्यू आप लिख सकते हैं I one plus I two, I one plus I two use कर सकते हो, ठीक है। अब दोबारा से हम कहाँ पे आ गए, उसी पोजीशन पर आ गए, तो इसलिए ये हो जाएगा इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर आपके पास एक इक्वेशन आ गई है, एक इक्वेशन आ गई है जो कि मैंने यहाँ पे बना के आपको लिख दी है, ठीक है। अब इसको आप चेंज करना चाहते हो तो इस तरह से चेंज कर लो।
रुकिए, कि minus three I one plus twenty minus twenty I three को कैसे लिखते हैं, I one plus I two लिखते हैं। आप इस फॉर्मेट में ओपन कर लो इसको, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus three I one plus twenty minus twenty I one minus twenty I two, clear, is equal to zero. तो यहाँ पर जो भी आप बनाना चाहते हो, एक side I one I two कर लो, एक साइड पूरा वेरिएबल भेज दो, तो देख लीजिएगा जल्दी से क्या आएगी। तो यहाँ पर देखिए क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी minus twenty and minus thirty is minus fifty, ये उधर चला गया तो प्लस का हो जाएगा, means plus fifty I one and twenty भी उधर भेज दिया तो ट्वेंटी आई टू, ठीक है। तो मतलब आप ये बोल सकते हो कि ये हमारे पास इक्वेशन आ गई है five I one plus two I two is equal to two. मैंने टेन से डिवाइड कर दिया, टेन कॉमन ले दिया सब में से, ठीक है। तो ये आपके पास एक वेरिएबल आ गई, इक्वेशन आ गई जिसमें दो वेरिएबल हैं, I one and I two, clear है। अब इसी तरह से हम दूसरा लूप लगा सकते हैं। अब मैं, मेरी मर्जी है कि मैं क्लॉकवाइज लगाऊं दोनों में, इधर इसमें और इसके अंदर, या एक में क्लॉकवाइज लगाऊं, मेरी मर्जी है वो, ठीक है। कोई गलत नहीं होगा, आपका आंसर बिल्कुल सही रहेगा, बिल्कुल सही रहने वाला है। चलिए तो मैं दूसरे के लिए अब लगाता हूँ। तो मैंने लगाया, सेम रख लेते हैं, E F C D E, मतलब मैंने क्लॉकवाइज ही लगा लिया, ज़्यादा टेंशन ली नहीं, क्लॉकवाइज, ठीक है। तो अब देखो जब मैं ई से एफ जा रहा हूँ तो रास्ते में मुझे कौन मिल रहा है, ई से एफ रास्ते में मुझे पहले मिल रहा है रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस की मैं लो से हाई पर जा रहा हूँ तो इसको मैं पॉजिटिव ही लिखूंगा, ट्वेंटी। करंट कौन है यहाँ पे, I three है, एंड उस I three की वैल्यू कितनी होती है, I one plus I two. अब बैटरी के मैं हाई से लो जा रहा हूँ तो that's why मैं यहाँ पे क्या करूँगा, माइनस, हाई से लो है तो लो मतलब नेगेटिव, तो ट्वेंटी आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद एफ से सी पर गए तो कोई नहीं है, सी से जैसे ही मैं डी की तरफ जाता हूँ तो रास्ते में मुझे सबसे पहले क्या मिलता है, एक रेजिस्टेंस मिलता है, यहाँ पर ये रेजिस्टेंस मिलता है। तो इस रेजिस्टेंस की वैल्यू अभी दे नहीं रखी तो हम लिख देंगे यहाँ पे are they देंगे, ठीक है जी, यहाँ पर हम are they देंगे, ठीक है, यहाँ पर हम are they देंगे, या फिर आर होनी नहीं चाहिए थी, हो वैल्यू देनी चाहिए थी यहाँ पर। हम्म, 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 हम्म। चलिए कोई बात नहीं, हम आर लेके चलते हैं, आर लेके चलते हैं, जो भी वैल्यूज़ होगी मैं कमेंट डाल दूंगा, पिन कर दूंगा वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए आई टू, अब मैं कहाँ से कहाँ जा रहा हूँ, सी से जा रहा हूँ डी की तरफ, तो मैं करंट के मतलब रेजिस्टेंस के कहाँ से कहाँ जा रहा हूँ, हाई से इधर लो कर दिया, तो लो से हाई पर जा रहा हूँ, तो प्लस जो भी करंट है यहाँ से आई टू करंट जा रहा है, एंड यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना है, आर है, कितना रेजिस्टेंस है, आर रेजिस्टेंस है। क्लियर है, इतनी चीज़ समझ में आ गई, इतनी चीज़ समझ में आ गई। चलिएगा अब इसके बाद फिर कहाँ पे कहाँ जा रहे हैं, बैटरी मिली मुझे आगे हाई से लो, तो माइनस एट्टी हो गया मेरे पास, कितना हो गया, minus eighty is equal to this, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास ये आ गया। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल मैं चेक कर दूं भैया कि आपके पास जो आर की वैल्यू है वो कितनी होगी, ऐसे तो फिर आपका चक्कर हो जाएगा। एक मिनट क्वेश्चन देखने दीजिए कौन सा था ये।
आपकी आर की वैल्यू, मतलब यहाँ पे मिस प्रिंट हो सकता है कि आर की वैल्यू ना दी हो, ट्वेंटी आएगी भाई, कितनी आएगी, ट्वेंटी आएगी, ट्वेंटी, ट्वेंटी आने वाली है हमारे पास। यहाँ पे वैल्यूज़ को आप ट्वेंटी यूज़ कर सकते हो क्योंकि सॉल्यूशन में ट्वेंटी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी आप यूज़ करिए, तो आर की वैल्यू आप ट्वेंटी रखो, आर की वैल्यू आप रखो ट्वेंटी, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी आई टू। तो बस इस इक्वेशन को सॉल्व करिए, एक इक्वेशन आपकी यहाँ से बनेगी, एक ऊपर बन गई है, तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगी दूसरी इक्वेशन। तो I one कितना है, आई टू कितना है कमेंट करिए, I three कितना है कमेंट करिए फटाफट। इक्वेशन की प्रॉब्लम होनी थी वही मैंने आपको बता दी है, सिर्फ आपको क्या करना है, कमेंट करना है आंसर, जो आप आंसर फाइंड आउट करोगे, ठीक है, चलेगा। तो ये था आपका दसवां क्वेश्चन। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पर। इस क्वेश्चन में देखिए क्या दिया हुआ आपके पास, जब भी एक से ज़्यादा रेजिस्टेंस, मतलब एक से ज़्यादा नहीं, आप ये बोल सकते हो कि पांच रेजिस्टेंस दिए हुए हैं जब, हाँ, और आपको समझ नहीं आ रहा वो पैरेलल है या सीरीज है, तो आप समझ जाना कि वो कौन सा केस है, व्हीट स्टोन ब्रिज का केस है। कौन सा केस है, व्हीट स्टोन ब्रिज का। तो हम सबसे पहले इसको मॉडिफाई करेंगे, इसको करेंगे क्या, मॉडिफाई, ठीक है। तो मॉडिफाई करने के लिए सबसे पहले मैं नेमिंग करता हूँ ए, इसको लिखता हूँ बी, यहाँ पे लिखता हूँ सी, क्योंकि देखो सी को यहाँ पे क्यों लिखा, क्योंकि बी और सी यहाँ पर है, तो ये एक कॉमन पॉइंट होता है, तो इसको हमेशा ऐसे लिखा जाता है, इसको हमेशा ऐसे लिखा जाएगा, तो आपकी गलती नहीं होगी। तो बी सी एंड यहाँ पे आ गया हमारे पास डी, क्लियर है, यहाँ पे आ गया हमारे पास डी। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अरेंजमेंट लगा देते हैं। ए एंड बी के बीच में एक फाइव ओम का रेजिस्टेंस है, बी एंड सी के बीच में एक टेन ओम का रेजिस्टेंस है, टेन ओम, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे टेन। बी और डी के बीच में, बी और डी के बीच में टेन ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये रहा टेन ओम का रेजिस्टेंस। एंड ए और सी के बीच में आपके पास टेन ओम का रेजिस्टेंस है, ये रहा टेन ओम का रेजिस्टेंस। फिर उसके बाद सी और डी के बीच में, सी और डी के बीच में आपके पास ट्वेंटी का है, कितने का है, ट्वेंटी, ये टेन। एंड ए से एक वायर निकली जो लग गई किसके पास, इसके पास, दिस, ऐसे इजी है, ठीक है। तो यहाँ से करंट निकलेगा एंड वो चला जाएगा ऊपर। इसने करंट को ही पूछा कि करंट निकालिए कि करंट कितना निकल रहा है इस सर्किट के अंदर, पूरे के अंदर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें पता होना चाहिए, करंट निकालने के लिए आपको we by are करना पड़ेगा एंड रेजिस्टेंस आपको पता होना चाहिए। रेजिस्टेंस दिए हुए हैं लेकिन टोटल रेजिस्टेंस हमें नहीं पता। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी बैलेंस कंडीशन को चेक करेंगे, तो क्या कैसे लिखेंगे, हम इसको लिखेंगे पी बाई क्यू, मतलब five by ten is equal to R by S, मतलब टेन बाई ट्वेंटी, तो कितना होगा one by two, one by two. तो ये हो गया यहाँ पे बैलेंस, क्या हो गया, बैलेंस हो गया, ये बैलेंस्ड है। तो इसका मतलब इस ब्रांच के अंदर करंट कितना है, जीरो है। इस ब्रांच के अंदर करंट कितना है, जीरो। तो इस ब्रांच को यहाँ पर कंसीडर करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसको रब कर देते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। इसको कर दिया रब हमने यहाँ पे। तो यहाँ पर देखिएगा ये और ये हो गए सीरीज में, तो कितना हो गया, ये बन गया फिफ्टीन।
एंड ये और ये रेजिस्टेंस हो गई सीरीज में, तो ये बन गया थर्टी। अब मतलब अब ऊपर एक बन चुका है, नीचे एक बन चुका है, वो दोनों पैरेलल में है, तो टोटल रेजिस्टेंस क्या होगा पैरेलल का, fifteen into thirty upon fifteen plus thirty, तो बन जाएगा आपके पास कितना, ये हो गया ऊपर फोर फिफ्टी, नीचे हो गया फोर्टी फाइव, तो यहाँ पर आ गया आपके पास टेन, मतलब टोटल रेजिस्टेंस आपके पास आ गया टेन। आई आपको निकालना है, वी कितना दे रखा है, वी फाइव वोल्ट दे रखा है, तो फाइव वोल्ट बाई टेन, तो यहाँ पे आ गया आपके पास पॉइंट फाइव एम्पियर। करंट है तो एम्पियर में हम लिखेंगे, करंट है तो कहाँ में लिखेंगे, एम्पियर में हम लिखने वाले, ठीक है। तो ये था आपका question number eleventh, question number eleventh था ये आपका। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ। ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, ठीक है। जितने टाइप मैं यहाँ पर आपको करवाऊंगा वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप होंगी, सो घबराइएगा मत, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप है, हर एक टाइप को कवर कर रहे होंगे, हर एक क्वेश्चन को यहाँ पे कवर कर रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे एक मीटर ब्रिज दिया हुआ है, तो यहाँ पर बोला क्या गया है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या बोला गया है। In meter bridge experiment setup shown in the figure, the null point D is obtained at a distance of 40 centimeter from end A of the meter bridge. मतलब, मतलब, मतलब इस तरह से लिखते थे हम, अ, रुकिए, कि हम लिखते थे P by Q is equal to R by S, ऐसे लिखते थे। यहाँ पे आर जो है वो आर वन है, एस जो है वो are to है, तो मतलब R one by R two is equal to P by Q. पहले कितना मिलता है, पी, पी लेंथ के बराबर होता था तो वो फोर्टी दे रखा है, नीचे आपके पास क्या आ जाएगा हंड्रेड माइनस फोर्टी तो सिक्सटी आ जाएगा, मतलब R one by R two की वैल्यू आपके पास आ गई two by three. R one by R two की वैल्यू आपके पास से कितनी आ गई, टू बाई थ्री आ गई। क्लियर है इतनी? चलिए अब उसके बाद वो क्या चेंज कर रहा है, if a resistance of ten ohm is connected in series with R one, इस आर वन के सीरीज में अगर एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं तो क्या होता है, नल पॉइंट आपका शिफ्ट हो जाता है सिक्सटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप आर वन और are to की वैल्यू निकालो, तो R one by R two ऐसे लिखते हैं, लेकिन अब आर वन को अकेला नहीं लिखेंगे क्योंकि उसके सीरीज में, उसके सीरीज में रेजिस्टेंस लग गया टेन का, तो सीरीज में मतलब उस ब्रांच का, उस पोर्शन का पूरा रेजिस्टेंस कितना होगा, इस पोर्शन का पूरा रेजिस्टेंस उस टाइम कितना हो जाएगा, हो जाएगा R one plus ten upon R two is equal to क्या हो गया, sixty by forty, means R one by R two यहाँ पे plus ten is equal to कितना हो गया, ये हो गया थ्री बाई टू हो गया आपके पास, कितना हो गया, थ्री बाई टू हो गया, ठीक है। तो बस यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एक चीज़ पुट कर देनी है ऊपर वाली इक्वेशन से, एक चीज़ को पुट कर दीजिए, जैसे कि इस इक्वेशन से मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ are to की वैल्यू, are to की वैल्यू, तो are to की वैल्यू क्या होगी, three by two R one होगी, three by two R one होगी। ये थ्री इधर चला गया, टू नीचे आ गया एंड are, are to उधर चला गया, इस तरह से। तो मतलब R one plus ten upon R two की वैल्यू हुई three by two R one is equal to three by two. Clear है? तो इस थ्री बाई टू को उधर भेज दो, इधर भेज दिया तो ये three by two R one हो गया, मतलब आपके पास क्या आ गया, R one plus ten is equal to आ गया आपके पास nine by four R one, ठीक है। तो अब इसको माइनस कर लो, आर वन इधर आ जाएगा, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपके पास कितना, five R one by four, यहाँ पे हो गया टेन, तो ये हो गया आपके पास फोर्टी बाई फाइव, तो ये हो गया एट, मतलब आर वन की वैल्यू आपके पास आ गई है एट ओहम, ठीक है। तो are to की वैल्यू जल्दी से कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए, कमेंट करिए भाई फटाफट, एंड इसकी वैल्यू को मैच कर लेते हैं एक बार। हाँ, आपके पास आएगी एट ओम आएगी, कितनी आएगी, एट ओम आएगी। Are to जल्दी से कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हो गया, क्वेश्चन नंबर थर्टीन्थ पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन्थ, ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। इस क्वेश्चन के अंदर, इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है, in figure show is a long potentiometer wire A B having a constant potential gradient, the null point for the two primary cell of E M F E one and E two connected in manner shown in are obtain at distance L one and L two. मतलब, अ, जो सेल दिए गए हैं ई वन एल टू, उनके लिए जो आपके पास, अ, पोटेंशियल डिफरेंस है, मतलब नल पॉइंट है, वो कितना है, एक बार में कितना है वन ट्वेंटी है, एक बार में कितना है थ्री हंड्रेड है, ठीक है, three hundred centimetre, one twenty centimetre. तो यहाँ पर अब हम क्या कर रहे हैं, अब आपको निकालना है E one by E two, मतलब ई एम एफ आपको निकालना है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे आपको भी करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लूप लगाएंगे, ठीक है। कौन सा लूप लगाएंगे, वो कैसा लूप होगा उसकी बात करते हैं। देखो यहाँ पर सबसे पहले, यहाँ पर सबसे पहले लूप क्या होगा, मतलब अगर एक कॉम्बिनेशन हम लेते हैं, अगर एक कॉम्बिनेशन लेते हैं, मान लीजिए ये वाला कॉम्बिनेशन, ये वाला कॉम्बिनेशन, ये वाला, तो इस कॉम्बिनेशन को हम कैसे लिख सकते हैं, हम ऐसे लिख सकते हैं कि E one minus E two is equal to होगा किसके, one twenty, one twenty five के इक्वल होगा। एंड फाइव क्या है, पोटेंशियल ग्रेडियंट है, ये क्या है, पोटेंशियल ग्रेडियंट है, ठीक है, जो हम करते थे we by L, ठीक है, वही चीज़ कर रहे हैं यहाँ पे, we by L. देखो फाई क्या होता है, we by L या मतलब E M F by L होगा। तो यहाँ पे हम एक लेंथ ही तो ले रहे हैं, एक सौ बीस एक लेंथ है, ये एक लेंथ है, ये we by L है, तो मतलब ये इससे कट सकता है, तो बच क्या रहा है वी। मतलब कहने का मतलब, कहने का मतलब यहाँ पे जो हमने ये लूप लगाया है, ये एक सिंपल सा लूप लगा दिया अपना, किस, अ, फॉर्मूले से, किरचॉफ्स के फॉर्मूले से, ठीक है, समझ में आ गई। यहाँ पे ये एक लूप लग गया, यहाँ पे, यहाँ पे एक लूप लग गया, ये ऐसे। अब दूसरा लूप लगाते हैं, दूसरा लूप यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे लूप लगाते हैं। अब तो ये लूप कैसे होगा, इस लूप को हम कैसे लिख सकते हैं। अब यहाँ पे सेल देखो कैसे लगे हुए हैं, यहाँ पे सेल सेम डायरेक्शन एग्जैक्ट सही लगे हुए हैं, तो E one plus E two लिखेंगे तो ये हो जाएगा कितना बोला है अब के लिए, अब थ्री हंड्रेड उसने बोला है तो यहाँ पे हमने लिख दिया फाइव। क्या लिख दिया, फाइव, क्योंकि देखो वी क्या होता था, के एल होता था, तो लेंथ हम लिख रहे हैं के मतलब जिसको हमने फाइव बोला है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास आ गई एक इक्वेशन, तो एक इक्वेशन ये आ गई, एक इक्वेशन ये आ गई। यहाँ से हम क्या करें, इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं। ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड इक्वेशन है, इन दोनों को डिवाइड कर दो तो E one minus E two is equal to one twenty five upon E one plus E two upon three hundred five, ठीक है। तो आपके पास बचेगा E one minus E two upon E one plus E two is equal to कितना हो गया, ये वन से ये कट, जीरो से जीरो कट गई, एंड यहाँ पर आपके पास कितना आ गया, फोर आ गया, यहाँ पे आपके पास टेन आ गया, ये टू आ गया, ये फाइव आ गया, ठीक है। हम्म, अ, रुकिएगा रुकिएगा, ठीक है, तो टू बाय फाइव आ गया, ठीक है। चलिए अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे ये क्या निकाला, determine the ratio E one by E two. E one by E two निकालना है, इसका मतलब आप क्या करो, रेशो मतलब कॉमन ले लो किसको, ई टू को, तो E one by E two minus one कर दिया, नीचे E one by E two plus one हो गया, एंड इधर हो गया टू बाई फाइव। सॉल्व करिए, आंसर आपके पास आएगा। समझ गए किस तरह से आपको ये चीज़ें करनी थी, समझ गए। तो नेक्स्ट आपको बोल रहा है position of null point for the cell E one only, कि ई वन की वजह से क्या नल पॉइंट होगा। अभी हमने एक इक्वेशन की कि E one minus E two कितना होता है, वन ट्वेंटी फाइव होता है, वन ट्वेंटी फाइव होता है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि सिर्फ ई वन की वजह से निकालो, तो मैं मान लेता हूँ कि ई वन की वजह से जो नल पॉइंट है वो एल थ्री पर है, क्योंकि पहला एक कॉम्बिनेशन इसने यूज़ कर लिया, दूसरा इसने यूज़ कर लिया, अब मैं एल थ्री पर मान रहा हूँ, ठीक है। अब किस पे मान रहा हूँ, एल थ्री पर मान रहा हूँ। तो मतलब मैं कैसे लिख सकता हूँ कि ई वन जो होगा वो अब कैसे लिख सकते हैं उसको, एल थ्री एक लेंथ हो जाएगी एंड साथ में क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव वही पोटेंशियल ग्रेडियंट, तो यहाँ पे हो गया एल थ्री फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, मतलब E one minus E two by E one is equal to हो गया वन ट्वेंटी एल थ्री। तो E one by E two की वैल्यू आप यहाँ से निकाल लोगे, E one by E two की वैल्यू आप यहाँ से निकाल लोगे एंड इसको करोगे यहाँ पे पुट, आपका आंसर आ जाएगा एल थ्री का। क्लियर है? कई बच्चे कलाकार होंगे वो क्या करेंगे, सर आपने आंसर नहीं बताए। आंसर आप करो बेटा, कमेंट करो ना, पता लगेगा कि क्या होंगे, या फिर चलो मैं बता ही देता हूँ, मैच कर लेना कि क्या आंसर आपके आने वाले हैं। E one by E two की जो वैल्यू होगी वो सेवन बाई थ्री होगी, E one by E two की जो वैल्यू होगी वो सेवन बाई थ्री होगी, एंड जो आपका नल पॉइंट होगा वो होने वाला है दो सौ दस सेंटीमीटर पर, दो सौ दस सेंटीमीटर पर। क्लियर है? तो मैच कर लेना एक बार, अगर गलती होती है तो समझना कि कहाँ से गलत हो रहा है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है क्या ये? तो पंद्रह क्वेश्चन थे हमारे तो।
ये रहा पंद्रहवां क्वेश्चन, ठीक है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन ये रहा हमारे पास। फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ क्वेश्चन में क्या बोला है, state the working principle of a potentiometer, draw a circuit diagram to compare the EMF of a primary cell, derive the formula used. भैया कितनी बार बताएं, प्रिंसिपल वर्किंग सब पता आपको, वी बाई एल होता है, डायग्राम आपको आता है, करवाया हुआ है, फॉर्मूला कौन से यूज्ड होते हैं वो भी करवा दिया, E one by T is equal to L one by L two. चलिए, which material is used for the potentiometer wire, तो एलॉय यूज होता है, एलॉय यूज होता है, ठीक है। जैसे कि आप बता सकते हो कि मैग्नीन होता है आपके पास, क्या होता है, मैग्नीन होता है, ठीक है। तो ये क्यों होते हैं, क्योंकि इनकी रजिस्टिविटी जो होती है वो हाई होती है, रजिस्टिविटी जो होती है वो हाई होती है, रजिस्टिविटी हाई, एंड इनका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है, टेम्परेचर कोफिशिएंट वो कैसा होता है, लो होता है। टेम्परेचर कोफिशिएंट क्या होता है, लो, मतलब इन पर टेम्परेचर का इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। समझ में आ गया। How can the sensitivity of a potentiometer can be increased, sensitivity कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, तो सिंपल है, सेंसिटिविटी आप इंक्रीज कर सकते हो by increasing length, by increasing length of potentiometer wire, by increasing length of potentiometer wire, potentiometer wire, by increasing length of potentiometer wire आप सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं। क्वेश्चन आया था दिल्ली 2011 के अंदर। नेक्स्ट चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन क्या है इस क्वेश्चन के अंदर, इन ए पोटेंशियोमीटर, पंद्रहवां क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन के अंदर क्या बोला गया है, in a potentiometer arrangement for determining the EMF of a cell, the balance point of the cell in open circuit is 350 centimetre. When a resistance of 9 ohm is used in the external circuit of the cell, the balance point shift to 300 centimeter. Determine the internal resistance of the cell. Internal resistance of the cell कैसे, L1 by L2 minus 1 into R. Formula हम कैसे करते थे, E by V minus 1 into R होता था। तो E एक लेंथ के बराबर है, V एक लेंथ के बराबर है, तो यहाँ पे L1 दे रखा है कितना, 350 दे रखा है, L2 दे रखा है कितना, 300, ठीक है। R की वैल्यू कितनी दी हुई है, 9 ओम दी हुई है, कितनी दी हुई है, 9 ओम। तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा क्या, 350 बाय 300 माइनस 1 इंटू 9। तो R is equal to हो गया आपके पास 350 माइनस यहाँ पे आ जाएगा 300, नीचे एलसीएम आ गया आपके पास 300, यहाँ पे हो गया 9, तो ये कितना बचेगा 50 अपॉन 300 इंटू हो गया आपके पास 9। तो ये इससे कट हुआ, ये इससे 6 हो गया, तो अब कितनी वैल्यू आ गई आपके पास 3/2, ठीक है। ये 3 इस पे कट हो रहा है ना, 3 टेबल पे कट हो जाएगा एंड ये 2 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया आपके पास 1.5 ओम। तो 1.5 ओम जो है वो आपका है internal resistance Internal resistance. And ये क्वेश्चन जो है ये आपका आया था 2018 के अंदर, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन थे आपके, अ, most important question current electricity के। करंट इलेक्ट्रिसिटी के 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने कर लिए हैं। एंड नेक्स्ट वीडियो जो होगा बैटल बैच की जो टेंथ क्लास होगी उसके अंदर हम, अ, चैप्टर नंबर जो फोर्थ है मैग्नेटिज्म एंड मैटर उसकी रिवीजन करेंगे, उसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आई होप कि ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। एंड इसका जो पीडीएफ होगा वो टेलीग्राम चैनल पे आपको सेंड कर दिया जाएगा। एंड टेलीग्राम चैनल है Sunil Jangra सर के नाम से, वो उसका लिंक आपको description box and chat box दोनों में मिल जाएगा। सो तैयारी करते रहिए, बस पढ़ते रहिए। इसी के साथ इस आज की इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। एंड नाइन्थ क्लास ये ख़त्म हो गई है बैटल बैच की। टेंथ क्लास में बैटल बैच की टेंथ क्लास के अंदर नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो कि होगा हमारा magnetism and matter. So I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं हमारी नई वीडियो में। Thanks for the watching, God bless you all, have a nice day, bye bye, take care.